Hello viewers, welcome back to my channel. दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे होंगे। Dilli Ke Lazeezkhane में हम आपका बहुत बहुत ज़्यादा वेलकम करते हैं। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे world famous Aslam butter fish tikka की रेसिपी और ये पूरे यूट्यूब पर आपको इसकी रेसिपी नहीं मिलेगी। आज ही हम आपके लिए यूट्यूब पर पहली बार लेकर आए हैं Aslam Butter fish tikka की रेसिपी और इसकी हम आपको सीक्रेट रेसिपी देंगे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये फ़िश बटर टिक्का बनेगा। तो चलें दोस्तों इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखें, ये हमने हाफ़ के जी सुरमई फ़िश ली है। आप देख सकते हैं फ़िश आप अच्छी वाली लें तो ये हमने बहुत अच्छी सुरमई फ़िश ली है और इसके अंदर हम वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे और अब हम इसके अंदर डालेंगे one tablespoon garlic paste. Ginger paste add नहीं करना आपने, गार्लिक पेस्ट डालना है सिर्फ इसके अंदर। और एक नींबू का रस डाल देंगे हम इसके अंदर। तो आप एक नींबू का रस निकाल कर इसके अंदर डाल दीजिए और इसे हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और फ़िश को भी हमने अच्छे से वॉश कर लिया था। इसके अंदर बिल्कुल भी स्मेल नहीं है, बहुत अच्छी ये सुरमई फ़िश है। और ये देखिए, हम इसके अंदर वन टीस्पून डालेंगे red chilli powder, one teaspoon हम इसके अंदर चाट मसाला ऐड करेंगे, हाफ़ टी स्पून हम इसके अंदर कुटा भुना हुआ ज़ीरा ऐड करेंगे और हाफ़ टी स्पून ही हम इसके अंदर गरम मसाला डालेंगे। वन टीस्पून हम इसके अंदर कोरिएंडर पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर। और ये देखिए, क्वार्टर टी स्पून हम इसके अंदर हल्दी पाउडर डालेंगे। तो ये देखिए, घर में जो मौजूद मसाले होते हैं उसकी से हम ये आपके लिए Butter fish बनाएंगे, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार। और देखिए, इस तरह हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, सारे मसालों को हम अच्छे से लगा लेंगे। हम इसके अंदर फूड कलर ऐड नहीं करेंगे। ये हम वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, जिससे थोड़ा कलर भी अच्छा आएगा और ये बहुत अच्छी टेस्टी बनेगी। अगर आपके पास कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ना हो तो आप one and half teaspoon red chilli powder डालिएगा, डेढ़ चम्मच। और इसे हम कवर करके इसे मैरिनेट होने के लिए पंद्रह से बीस मिनट के लिए रखेंगे। तो ये देखिए, पंद्रह से बीस मिनट का हमने इसे रेस्ट कराया है। और अब हम ये वुडन स्क्यूअर्स ले लेंगे और इसके अंदर देखिए इस तरह हम ये चार चार पीस लगा लेंगे। तो चार पीस लगा लेते हैं हम इसके अंदर। ये देखिए, इस तरह हम लगा लेंगे। इसके अंदर दही नहीं जाता फ़िश टिक्का के अंदर। असलम का जो Butter fish tikka होता है मैरिनेट के अंदर, उसमें दही नहीं जाता, सिर्फ ये मसाले जाएंगे। ये देखें, इस तरह हम ये सारी फ़िश लगा कर रख लेंगे। आप इसे इस तरह बनाकर देखिएगा, बिल्कुल वही टेस्ट आएगा जो Aslam fish tikka के अंदर आता है, तो वही टेस्ट मिलेगा आपको। ये देखिए, ये हमने सारी फ़िश के जो पीसेस हैं वो स्क्यूवर्स में लगा कर रख ली हैं। अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट प्रोसेस की तरह। तो ये देखिए, गैस के ऊपर हमने ये ग्रिल रख दी है और ये हम गैस के ऊपर इसे रोस्ट करेंगे।
आप चाहें तो इसे पैन के अंदर भी कर सकते हैं, लेकिन बिल्कुल लुक वाइज भी और टेस्ट वाइज भी बिल्कुल असलम फ़िश टिक्का का आएगा, तो इसलिए हम ये ग्रिल के ऊपर इसे अच्छे से रोस्ट करेंगे। ये देखिए इसे अच्छे से सेक लेंगे और फ्लेम हम बिल्कुल लो रखेंगे और ये देखिए इसे हम पलटते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा ये इसके ऊपर अच्छे से रोस्ट हो रही है, अच्छे से सिक रही है। तो लो फ्लेम के ऊपर हम इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे और फ़िश को ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता टेंडर होने में, ये अच्छे से कुक हो जाती है बहुत ही ज़्यादा जल्दी। और ये सुरमई फ़िश बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है और बहुत अच्छा इसका टेस्ट आता है, एक एक लेयर इसकी अलग होने लगती है। तो ये देखिए दोस्तों, ये हम इसे अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। आप अपनी पसंद से कोई भी फ़िश ले सकते हैं Butter fish tikka बनाने के लिए। तो ये देखिए ये इसे हमने अच्छे से रोस्ट कर लिया है और इसे हम पलटते रहेंगे, चेक करते रहेंगे इसे हम। हमारी असलम बटर चिकन की रेसिपी भी हमारे चैनल के ऊपर अपलोड है, आप वो भी देख सकते हैं वहाँ पर जाकर। तो ये देखिए ये इसे हमने अच्छे से रोस्ट कर लिया है और इसे हम निकाल लेंगे अब। ये देखिए सारे पीसेस हमारे अच्छे से रोस्ट हो गए हैं और मसाले की कोटिंग भी नहीं हटी बिल्कुल भी। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमने एक प्लेट के अंदर निकाल लिए हैं और अब हम इसके अंदर बारबेक्यू का फ्लेवर देंगे, जिससे बिल्कुल वही वाला टेस्ट आएगा बारबेक्यू वाला। तो इसे हम एक बाउल के अंदर सारे पीसेस को ट्रांसफ़र करेंगे। सारे पीसेस हम आराम से निकाल लेंगे। केयरफुली आप निकाल लीजिए क्योंकि सॉफ्ट होती है फ़िश बहुत ज़्यादा, तो ये इसके पीसेस टूटने नहीं चाहिए। तो ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे ये रोस्ट हुए हैं फ़िश के सारे पीसेस। और अब हम चलते हैं इसके नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हम इसके अंदर बारबेक्यू का फ्लेवर देंगे। तो ये हम एक फॉइल रख देते हैं, आप कोई भी स्टील की कटोरी या फॉइल रख दीजिए और कोयले को दहला के हम इसके अंदर रखेंगे। और इसके ऊपर आप बटर या घी कुछ भी डाल सकते हैं। मैं इसके ऊपर थोड़ा सा बटर डालूंगी। सॉरी, ये क्लिप हमारी शूट नहीं हो पाई बटर डालते टाइम की, लेकिन देखिए हमने इसके ऊपर बटर डाला है और इसे हमने कवर कर दिया है। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा इसका स्मोकी फ्लेवर निकलेगा और बहुत अच्छा बारबेक्यू का फ्लेवर जाएगा इसके अंदर। तो आप देख सकते हैं इसका स्मोक अच्छे से निकल रहा है कोयले का। इसे हम ऐसे ही पाँच मिनट के लिए रख देंगे कवर करके। तो ये देखिए पाँच मिनट तक हमने इसे कवर करके छोड़ा था, जिससे इसके अंदर बारबेक्यू का बहुत ज़्यादा अच्छा फ्लेवर गया है। और ये कोयला हम निकाल देते हैं और अब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। जिस तरह असलम की बटर चिकन की ग्रेवी होती है उसी तरह Butter fish की भी ये ग्रेवी बनती है। तो ये हमने डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम दही ली है और इसके अंदर देखिए ये अमूल फ्रेश क्रीम डालेंगे हम तीन बड़े चम्मच। तो तीन से चार आप बड़े चम्मच ये अमूल फ्रेश क्रीम डाल दीजिए और इसे हम अच्छे से बीट कर लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, थोड़ा फेंट लेंगे दही को। तो दही के अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। ये देखिए, ये इसे हमने अच्छे से बीट कर लिया है और उसी तरह हम ये सर्व करेंगे जिस तरह असलम बटर चिकन और Aslam Butter fish सर्व की जाती है, उसी तरह हम ये सेम सर्व करेंगे। तो ये देखिए, ये हम इसके अंदर ये दही डाल देते हैं और ये देखिए, ये इसकी सीक्रेट रेसिपी है, इसके अंदर हरी चटनी जाती है। तो हरा धनिया और हरी मिर्च की जो हरी चटनी आप घर में बनाते हैं वो इसके अंदर डालिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट जाएगा। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये चाट मसाला डालिएगा आप इसके अंदर, तो आप कोई भी चाट मसाला डाल सकते हैं। और अब हम देखिए इसके अंदर डालेंगे ये बटर मेल्ट करके हम इसके अंदर बटर डालेंगे और इसे हम हल्के हल्के से हिला लेंगे, मिक्स हो जाएगा जिससे ये ग्रेवी। तो ये देखिए, ये कितना अच्छा इसका कलर भी आया है और टेस्ट भी इसका बहुत ही ज़बरदस्त आएगा। आप हमारी रेसिपी के साथ जाके ये Aslam Butter fish ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये पूरे यूट्यूब पर आपको अभी तक इसकी रेसिपी नहीं मिलेगी। आप हमारी रेसिपी के साथ जाकर ये Aslam Butter fish tikka ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा अच्छा इसका टेस्ट आएगा। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, दुआओं में हमें ज़रूर याद रखें। अपनी फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें हमारी रेसिपीज़ को। नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई मज़ेदार रेसिपी के साथ। Thank you for watching.